चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा एक्स प्लस का nine by x equal to six, then the value of x square plus में नाइन बाई एक्स का स्क्वायर, यानी कि इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। अगर मैं इस दोनों का स्क्वायरिंग बोथ साइड करूंगा तो ये मेरे पास में 81 हो जाएगा, जबकि यहाँ पर 9 है। तो या तो मैं क्या करूँगा, इसको ना क्रॉस मल्टीप्लाई करके x की वैल्यू निकालूंगा, या फिर मैं क्या करूँगा, ऑप्शन की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा। कैसे? मैं यहाँ से x की वैल्यू निकालूंगा। अगर मैं, मुझे क्योंकि यहाँ सिक्स चाहिए, तो अगर मैं x की जगह यहाँ पे थ्री रखूँ और यहाँ पर थ्री रखूँ तो थ्री थ्री ज़ा नाइन होगा और इन दोनों को प्लस करने पे सिक्स बनना है, यानी लेफ्ट हैंड साइड मेरी राइट हैंड साइड बराबर हो रही है। अगर मैं x की वैल्यू थ्री लेता हूँ तो यहाँ x की वैल्यू थ्री लूँगा तो ये नाइन हो जाएगा और ये प्लस का नाइन बाय में नाइन यानी वन हो जाएगा, यानी कि आंसर तो मेरे पास जो आएगा इसका वो टेन आएगा, यानी कि ऑप्शन सी जो आएगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आएगा। और अगर इस तरह से नहीं करना तो आप इसे सॉल्व कर लीजिए, इसे क्या कीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये मेरे पास में एक्स का स्क्वायर आ जाएगा प्लस का नाइन हो जाएगा, इस कल टू में ये सिक्स एक्स हो जाएगा। तो एक्स का स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स प्लस का नाइन इस कल टू में ये जीरो हो जाएगा। टेबल इन दोनों को मल्टीप्लाई कर तो नाइन तीन तीन नौ, यानी एक्स का स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स और माइनस का थ्री एक्स प्लस का नाइन इस कल टू में जीरो हो जाएगा। यहाँ से मैं एक्स कॉमन निकालूंगा तो ये एक्स माइनस का थ्री मेरे पास वैल्यू बचेगी, यहाँ से मैं माइनस थ्री कॉमन निकालूंगा तो यहाँ एक्स माइनस का थ्री मेरे पास में फिर बचेगा इस कल टू में जीरो। तो एक्स माइनस का थ्री ये इंटू में एक्स माइनस का थ्री आ रहा है, यानी कि यहाँ से अगर देखूँ तो एक्स की वैल्यू मेरे पास में फिर थ्री आ रही है। एक्स की वैल्यू आप यहाँ रख लीजिए, सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर सी ही आएगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।